Realme one Bharat में लॉन्च हुआ हाल ही में और अब इसकी सेल भी शुरू हो गई है। काफ़ी डिमांड आई इस फ़ोन के रिव्यू के लिए, तो हाजिर है आपके लिए realme one का रिव्यू। इसके बाद आप डिसाइड करें कि आपको ये फ़ोन खरीदना चाहिए या नहीं। आप देख रहे हैं tech tak, मैं हूँ श्रुति शर्मा। तो ये है realme one. U S P इसका बेशक है डिज़ाइन, क्योंकि जो बैक साइड में आपको कट्स दिख रहे हैं, एक डायमंड रिफ्लेक्टिव कट्स हैं, बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं ये। पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आई है और ब्रीदर है एक तरह से, क्योंकि जिस तरह के स्मार्टफोन्स अब लॉन्च हो रहे हैं उससे ये काफ़ी डिफरेंट है। और अगर अलग से पड़ा भी होगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये realme one phone पड़ा है। डिफरेंट एंगल से डिफरेंट इसके शेड्स आते हैं, बहुत ही खूबसूरत देखने में एट the back. तो बैक पैनल जो है फाइबर केसिंग का है, जिसमें कि जो एंगल्स हैं इस तरह से कट किए गए हैं कि ये डायमंड का इफेक्ट देता है, which is very beautiful. Well, आगे का डिस्प्ले की बात करें तो स्क्रीन जो है काफ़ी क्लीन रखी गई है। छः इंच की इसकी स्क्रीन है और फुल एच डी है, कोई भी बटन नहीं है फ्रंट में, तो क्लीन लुक दी गई है। फ्रंट में फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया है, क्लीन लुक है। और बैक में भी फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया है, which means कि स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया ही नहीं गया है। इसमें जो अनलॉक है और सिक्योरिटी है, that is the face recognition. Well, face recognition अगर आपको लगता है कि ज़्यादा ऐप नहीं है और सिक्योरिटी वाइज प्रॉब्लम है, तो पिन और पैटर्न का इसमें इस्तेमाल करिए। फेस रिकॉग्निशन हालांकि अच्छा है, फास्ट है और रिस्पॉन्सिव है। इसमें स्क्रीन के कलर का रिप्रोडक्शन काफ़ी डिसेंट है, बहुत अच्छा भी नहीं है और बुरा भी नहीं है, it's pretty decent. सो हम कहेंगे कि screen display is pretty fine. Processor इसमें MediaTek Helio P sixty S O C दिया गया है, जो कि परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी अच्छा है as per the kind of performance we got from the phone जब हमने इसे इस्तेमाल किया। यू आई की तो बता दें आपको कि इसमें कलर ओ एस दिया गया है, साथ ही ये एंड्रॉयड एट पॉइंट वन पे चलता है। एंड्रॉयड पी का अभी फ़िलहाल कोई अपडेट इन्फॉर्मेशन नहीं है इसका, लेकिन फ़िलहाल latest Android which is Oreo उस पर ये चल रहा है। छः जी बी की रैम है इसमें और एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज है। फिलहाल आपको ये छः जी बी में ही मिलेगा। इसके वेरिएंट बहुत ही जल्द अब लॉन्च होने वाले हैं। छः जी बी वेरिएंट की कीमत होगी तेरह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये और आपको बता दें कि पाँच हज़ार तक के इसके कैशबैक ऑफर्स भी हैं जो आप देख सकते हैं जब आप फ़ोन खरीद रहे होंगे ऑनलाइन। और ये आपको बता दें कि ये ऑनलाइन ही फ़ोन मिलेगा, अभी ऑफलाइन या किसी रिटेल स्टोर में आप इससे नहीं खरीद सकते हैं। कैमरे की बात करें तो रियर कैमरा डुअल सेटअप नहीं है, सिंगल कैमरा दिया गया है तेरह मेगापिक्सल का और वहीं फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। जी हाँ, डुअल कैमरा सेटअप का अब ज़माना है, लेकिन तेरह मेगापिक्सल कैमरे से भी डिसेंट पिक्चर्स आई हैं और काफ़ी अच्छी पिक्चर्स आई हैं। सेल्फीज हमने ट्राई करी, वो भी डिसेंट रही। लो लाइट में ये इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया। पोर्ट्रेट मोड दिया गया है फ्रंट और रियर कैमरा दोनों में, which is a good thing in this. और साथ ही इसमें ए आई एल्गोरिथम का भी इस्तेमाल किया जाता है, which is again a good thing for a photography, क्योंकि ये पिक्चर्स को फाइन ट्यून कर देता है। डिसेंट पिक्चर्स आई हैं, अच्छी पिक्चर्स आई हैं। बहरहाल दो कैमरे नहीं दिए गए हैं उसके बावजूद भी। वहीं आपको बता दें कि इसकी बैटरी है वो तीन हज़ार चार सौ दस एम ए एच की बैटरी है और फुल डे इसने हमारा साथ निभाया, पूरा दिन ये as a usual smartphone चला और कुछ तंग नहीं किया। जब हमने एग्जॉस्टिव यूजेज करी, वीडियोस देखे, ब्राउजिंग करी और साथ ही पिक्चर्स भी काफ़ी खींची, तो एक दिन इसने पूरा साथ निभाया। और वहीं आपको बताएं कि इस प्राइस में आपको ए आई एल्गोरिथम दिया गया है कैमरा में, which is again a good thing. छः जी बी की रैम दी गई है इस प्राइस में, which is again a good thing. और उसके साथ अच्छी चीज़ ये है कि फेस रिकॉग्निशन भी इस प्राइस में इंक्लूड किया गया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है और साथ ही साथ इसमें डुअल कैमरा सेटअप नहीं है, बट वो इसको इतना हावी नहीं हो पाया क्योंकि अच्छी चीज़ें काफ़ी रही इसमें। सो, ये रहा क्विक रिव्यू realme one का। अब आप डिसाइड करिए ये फ़ोन आपको ख़रीदना है या नहीं। वेल, इस प्राइस में जो हमने आपको बताया ये फ़ोन काफ़ी डिसेंट बाय रहेगा।